ओम शांति ओम शांति ओम शांति। आज बाबा कह रहे हैं कि बच्चे, बाप बाप को आप बच्चों से भी ज़्यादा जल्दी है सुख में देखने का। बच्चों को सुख में लाने के लिए बाबा को ज़्यादा जल्दी है। कोई भी माँ बाप को ज़्यादा मन होता है ना, बच्चे अगर पढ़ाई करते हैं तो माँ बाप का लगता है कि कैसे बड़ा हो जाए, जॉब वॉब कर ले अच्छा से अच्छा जगह में पहुँच जाए तो बच्चे से ज़्यादा बाप को चिंता होता है, माँ बाप को। तो यहाँ भी बाबा कह रहा है कि बच्चे तुमसे ज़्यादा चिंता हमको है कि कब जल्दी से जल्दी तुमको सुख में ले आए। आपको आपकी सीट पर सेट करके अपना सारा कार्य फिनिश करके अपने घर जाने की जल्दी है बाबा को। बाबा कहता है कि आप लोगों को बहुत अच्छे से सुखी संपन्न बनाकर अब अपने घर जाने का है बाबा को। तो बा, बच्चे से ज़्यादा जल्दी बाप को है। सी बाप है इस ड्रामा का रचयिता, उसे पता है कि ड्रामा किस रीति से और कितना चल सकता है। बाबा कहता है जल्दी जल्दी में काम खराब करके तो नहीं ना जाएगा बाबा। बाबा कहता है कि बच्चे तुमको तैयार नहीं करेंगे और जल्दी जल्दी हम करके चले जाएँगे, फिर यहाँ तुम रोते रहोगे, बाबा तो फिर आएगा नहीं, वो तो आएगा संगम युग पर ही। तो इसीलिए बाबा कहता है कि जल्दी है, लेकिन आप बच्चों को तैयार करना है, इसीलिए हम रुके हुए हैं। आप बच्चे जब तक पूरी तरह से न्यारे प्यारे नहीं बन जाते हो, निश्चिंत नहीं हो जाते हो, भरपूर नहीं हो जाते हो, तब तक हम यहाँ पर हैं। तो बाबा कहता है ड्रामा का राज जानता है बाबा। देखो बच्चे, हर कार्य की एक लिमिट होती है। इस तरह आत्मा, परमात्मा और ड्रामा के चलने की भी एक फिक्स्ड पीरियड है। जैसे कि बोलते हैं ना कि जनवरी मास में इतना दिन होता है, फिक्स है। फरवरी में इतना दिन होता है, फिक्स है। तो साल में इतना दिन होता है। उसी तरह बाबा कहता है ये संगम युग का दिन फिक्स है, इतना दिन रहेगा ही रहेगा। और इतने समय में पूरे विश्व का कल्याण करना है बाबा को। इसीलिए आप बाप पर और अपने पाठ पर निश्चय रखो। बाबा कहता कि एक तो बाप पर निश्चय पूरा रखना है, दूसरा अपने आप पर कि हम सही सब कुछ अच्छा कर रहे हैं, कहीं कोई गलती ना करें, बस अच्छे से चलते रहें तो जरूर पहुंचेंगे, मंजिल को पहुंचेंगे। तो बाप समय से पहले ही आप बच्चों को तैयार कर रहा है, आप सबको आपकी मंजिल तक जरूर पहुंचाएगा। मंजिल क्या है? सुख शांति, भरपूरता, संपन्नता, सब कुछ। तो बाबा आ, हमारी मंजिल तक जरूर पहुंचाएगा। तो बस आप सब वैसे ही करते जाओ जैसे बाप कह रहा है। बस बाबा जो कह रहा है उसको करते चले जाना है, कुछ नहीं सोचना है कि कैसे ठीक होगा, कब तक होगा, नहीं, बस चलते चले जाओ, चलते चले जाओ।
तो हर कर्म पे अटेंशन रखो, आपका हर कर्म संकल्प बाप समान बन जाए, इतना निश्चिंतता आ जाए। बस अलबेली मत बनना। निश्चिंत का मतलब ऐसा नहीं कि हम काम धाम छोड़ के निश्चिंत हो जाए, नहीं, सब कुछ करते हुए यहाँ से एकदम निश्चिंत रहना है। जैसे कि हम बाबा का बच्चा हैं, बाबा बोल दिया बच्चे ये काम करो, कर लिए, हो गया। ये नहीं कि टेंशन लेके बैठे वो ऐसा किया वो ऐसा किया, कुछ नहीं। तो अलबेली मत बनना, बस धीरज रखो, बाप पे निश्चय रखो और आगे बढ़ते रहो, बस अपना काम करते चले जाओ। फिर बाबा सारा कार्य समय से पहले आपका संपन्न कर देगा और सभी आत्माओं का कल्याण कर घर जाएगा। बाबा कहता आपका सारा कार्य संपन्न करेगा और सभी बच्चों का कल्याण करके अपने घर लौटेगा। बाबा कहता जब जैसे जब तक ट्रेन स्टेशन पर नहीं आती है तब तक यात्री उस ट्रेन का धैर्यतापूर्वक इंतजार ही ना करते हैं, पटरी पे तो नहीं चले जाते हैं। बाबा कहता इंतजार करते हैं, तो हम लोगों को भी इंतजार करना होगा, बस सब कुछ रेडी करके। तो बाबा कहता है तब तक यात्री ट्रेन का धैर्यता पूर्वक इंतजार करते हैं, क्योंकि उसे पता नहीं चलता कि ट्रेन किस स्पीड से उसके पास पहुंच रही है, उसको पता नहीं है। अगर वो पटरी के ऊपर जाएगा और देखने जाएगा कहीं उधर से ट्रेन आ गया तो उसमें भी एक्सीडेंट हो जाएगा। इसीलिए धैर्यता पूर्वक वो क्या करता है, इंतजार करता है कि ट्रेन आएगा तब चढ़ेंगे। तो इसी तरह यह परिवर्तन रूपी ट्रेन बहुत स्पीड से आपके पास पहुंच रही है, बहुत स्पीड से। इसीलिए चारों तरफ से परिस्थितियां आने का मतलब ही है कि आपका सब एक साथ चुकतू करवाया जा रहा है, एक साथ। जितना हम विक्रम करके आए हैं तीर्थ जन्म, चारों तरफ से बाबा अगर ला रहा है चारों तरफ से तो बहुत अच्छा है। ये बहुत अच्छा का निशानी है कि एक साथ ही चुकतू करवा लो बाबा, और उसके बाद हम एकदम निश्चिंत होके जाएंगे। तो बा-, बाबा कहता है आपके पास बहुत तेजी से पहुंच रही है और अचानक ही आकर खड़ी हो जाएगी, आप ट्रेन में बहुत अच्छे से बैठ जाओगे। तो बाबा कहता आपका अटेंशन किस पे होना चाहिए? अपने आप पे अटेंशन होना चाहिए ना कि हम कैसा कर्म कर रहे हैं, अपने ऊपर अटेंशन होना चाहिए। और अभ्यास स्पीड बढ़ाने का करो कि और अच्छा हम करें, कितनों का कल्याण करते हुए आगे बढ़ते जाए, बस सबका अच्छा कर रहे हैं और कुछ सोचना नहीं है कौन क्या बोल रहा है नहीं बोल रहा। जैसे कि एक शब्द फिक्स किया गया है कि ये शब्द से ये इसका मतलब ये होता है, कोई फिक्स किया ना ये शब्द शुरू से तो नहीं था, तो नया शब्द है, अब उसको हम लोग समझिए इसका मतलब ये है, बस उसको पकड़ कर चलने लगे, लग रहा वही सही है। तो कुछ भी नहीं होता है, कोई भी चीज़ शब्द होता है जिससे आदान प्रदान किया जा सके, हम एक दूसरे से बातचीत कर सके, और शब्दों में कुछ नहीं होता है। लेकिन कलयुग में ना शब्दों में ही पूरा जान भरा हुआ है।
कोई एक शब्द बोल दिया, मन को तीर की तरह लग गया, कुछ किया नहीं वो, शब्दों से घायल कर दिया वो। और हम भी वैसे हैं कि घायल हो जाते हैं। हाँ तो किस लिए? ये भी तो लगता ना, बाहर अपने आप को दूर से सोचिए तो लगेगा बेकार रो रहे हैं ना, क्यों रो रहे हैं? कोई बोल दिए तो रोने लगेंगे। तो ये कमजोरी का निशानी है, फंसने का निशानी है। कोई कुछ भी बोल दिया, डिटैच रहेंगे तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो बाबा कहता है कि गुप्त होने के कारण बाबा नहीं दिखता है ना, तो लगता है कि कैसे सहयोग मिलेगा, कब मिलेगा सहयोग। लेकिन बाबा ऊपर से देख रहा, हम लोग का रास्ता अगर चारों तरफ से रास्ता बंद है तो बाबा ऊपर उड़ा देगा, लेकिन आपको सुरक्षित रखेगा, इतना गारंटी है बाबा का। ऐसी अनेक आत्माएं हैं जो बहुत तड़पती हुई बाबा के पास आई और बाबा के पास बहुत निश्चिंत होकर अभी रह रही हैं, बहुत खुश होकर रह रही हैं। तो बच्चे गुप्त रूप से ये कार्य हो रहा है, तुम खुद ही फील करोगे। तो फील तो हो रहा है ना हम लोगों को कि जब से जब से बाबा के बने हैं उस समय से आज तक कितना परसेंट परिवर्तन आया? बहुत बोलेंगे, बहुत परिवर्तन आ गया, कमी कमजोरी निकला बहुत सारा, और आगे भी बढ़ाया, शक्ति भी भरा, बाबा बहुत पालना दे रहा है, खुश रख रहा है, सब कुछ अच्छा हो रहा है। तो बाबा पालना तो दे रहा है, लेकिन गुप्त है, कोई देख नहीं रहा, लग रहा है कि वो निमित्त बन रहा, वो निमित्त बन रहा, लेकिन करण करावनहार तो बाबा है, बाबा करवाते जा रहा है गुप्त रीति से। तो बाबा का बनने के बाद पहले बीमारी निकलता है, चारों तरफ से परिस्थितियां आती हैं, उसके बाद फिर स्थिर करता। देखते हैं ना, बाबा भी बच्चा ज़्यादा ऑपरेशन कर रहे हैं तो इसको ज़्यादा दर्द हो रहा है, चिल्लाने लगता है बच्चा, तो बाबा थोड़ा स्पीड कम कर देता है, लेकिन निकालेगा तो ज़रूर आपका कांटा, आपके अंदर कांटा वो चुभते रहेगा, तो कांटा को निकालेगा ना। तो एक बार ऑपरेशन किया, देखा बच्चा बहुत चिल्ला रहा, अच्छा थोड़ा देर धैर्य छोड़ दिया, ठीक होने लगा। फिर थोड़ा दिन के बाद फिर इमर्ज करेगा ऑपरेशन, और उसके बाद फिर ऑपरेशन करने लगेगा, धीरे धीरे करके वो कांटा को सारा निकालेगा बाबा, और निकालेगा उसके बाद मलहम पट्टी करके उसके बाद आपको जो रिलैक्स मिलेगा। कभी फोड़ा हुआ है कभी किसी को?
हम लोग के तो बहुत हुआ।
अब फोड़ा में कितना दर्द होता है?
हम लोग का बहुत हुआ।
दर्द होता है, जब उसका पल्स निकल जाता है तो कैसा लगता है?
हाँ। तब आराम लगता है।
लगता है जैसे भारीपन था वो निकल गया, निकल गया।
निकल गया।
ये फोड़ा है, कर्मों का हिसाब किताब एक फोड़ा है, और ये निकल निकलता है तो दर्द, नहीं निकलता तो भी दर्द, और जब निकलता है तो भी दर्द, लेकिन निकल जाने के बाद जो आराम मिलता है, लगता है कि चैन सुकून मिल गया।
हम्म। निकलता है। हम्म।
और उसके बाद उसको थोड़ा सा सेक पानी से दे दीजिए, थोड़ा सा सूखने का टाइम दे दीजिए, बस हो गया, खत्म हो गया।
तो बाबा कहता है, ये गुप्त कार्य चल रहा है, बस बच्चे निश्चय रखो, ट्रेन पहुँची की पहुँची, सुख शांति की जो ट्रेन है, मंजिल की जो ट्रेन है, वो आपके पास पहुँची की पहुँची, इसलिए निश्चिंत रहो, सदा अपने आप को तैयार रखो। अभी हर बच्चे को सिर्फ सेंटर का कल्याण नहीं, ज्ञान बाबा कहता जोन का कल्याण नहीं, विश्व का कल्याण करना। कल अव्यक्त बाबा बाप दादा आए, यही ना बात बोले, कितना सुंदर जवाब देते हैं, हर बार जवाब देते हैं कि बच्चे तुमको एक छोटे से परिवार का कल्याण नहीं करना है, एक यहाँ की जितनी आत्मा है उनका कल्याण नहीं करना है, या फिर अपने राज्य जैसे पूरा बेरमो का कल्याण नहीं करना है, कि पूरे विश्व का कल्याण करना है। ये हमारे ऊपर निर्णय है। बाबा तो दे दिया कि बच्चे तुमको ये करना है, बाकी हमारे ऊपर है कि हम संकुचित हैं कि पूरे विश्व को लेके चल रहे, क्योंकि अगर हम शरीर छोड़े तो कहीं ना कहीं जन्म लेंगे तो फिर वो परिवार तो हमको सुख नहीं देगा। लेकिन हम जब पूरे विश्व का कल्याण करने के निमित्त बनते हैं, हम कहीं भी जन्म ले लें तो जन्म ले लेंगे, वहां भी सुख मिलेगा, क्योंकि हम इस समय पालना दे रहे हैं। क्या पालना दे रहे हैं? चलो सब जगह जा नहीं रहे, मनसा सेवा तो कर रहे हैं ना कि बाबा विश्व की सभी आत्माएं सुखी संपन्न हो जाएं, ये पालना दे रहे हैं, शुभ भावना शुभकामना का सकाश दे रहे हैं। तो इसलिए कभी बाबा कहता संकुचित मत बनो, एक परिवार तक नहीं, बहुत सारी आत्माओं का, पूरे विश्व की आत्माओं का तुमको कल्याण करना है। तो अपना परिवार समझ के कल्याण करें, क्योंकि ये चौरासी जन्मों की बात है। चौरा एक जन्म में सोचिए कितने लोगों के संपर्क में आ गए एक जन्म में। अब हर जन्म में चौरासी जन्म में अलग अलग इतने लोगों के संपर्क में आएंगे, तो क्यों ना हम सबको लेके चले, कब कहाँ पाठ हो जाए हमारा। यहाँ आत्मा ना यहाँ जन्म ली और अगला जन्म लंदन में ले सकती है, तो सारी आत्माओं को लेके चलेंगे तब तो वो सुख देंगी। तो इसीलिए अभी मनसा सेवा बाबा कहता बहुत इजी है, बैठो तो बाबा से योग लगाना, बाबा पूरे विश्व का कल्याण हो रहा है। तो अभी हर बच्चे को सिर्फ अपने सेंटर का कल्याण नहीं करना है, अपने जोन का कल्याण नहीं करना है, पूरे विश्व का कल्याणकारी बनना। अभी संगम युग में जो चाहे जितना चाहे उतना बाप से सहयोग ले सकते हो, मिल जाएगा। अभी मनसा सेवा को बढ़ाओ, हर एक को मनसा सेवा का भी टाइम फिक्स करना चाहिए। अब मनसा सेवा का भी एक टाइम फिक्स करने बोलता है बाबा कि कोई भी एक टाइम बैठो, आधा घंटा योग का सकाश दो पूरे विश्व को, ताकि पूरे एक साथ संगठन का जो महत्व है बाबा कहता उसका ज्वाला रूप बोलते हैं। एक लकड़ी जल-, जलाइए और एक साथ दस लकड़ी जलाइए, आग कितना निकलेगा, ज्यादा आग निकलेगा ना। तो यहाँ पर भी ना हम लोगों को संगठन का योग का सकाश देना है, पूरे संगठन का एक संकल्प में स्थित। तो कमेंट्री क्यों कराया जाता है? ताकि किसी का कोई संकल्प ना चले, जो सुन रहे बस वही मन बुद्धि में आए, इधर उधर का ध्यान नहीं। और ऐसे ही जैसे शांति में बैठा दिया था, वो कुछ संकल्प चला रहा, वो कुछ संकल्प चला रहा, तो इसलिए एक संकल्प में टिक जाना है। तो बाबा कहता है जब ज़्यादा दुख होगा तो उस समय सभी का टेंशन उस हलचल में आ जाएगा। क्या होगा, कैसे ठीक होगा? अगर कर्फ्यू लग जाता है या लड़ाई झगड़ा लग जाए, हिंदू मुस्लिम का हो जाता है या महा तीसरा विश्व युद्ध लग जाए, दिन रात सबका यही चलेगा। अब क्या हो रहा है, अब वहाँ क्या हो रहा होगा, कितना लड़ाई हो रहा है, कितने लोग मर रहे हैं, इस पे अटेंशन। हम लोगों को उस पर अटेंशन नहीं देना, कौन मर रहा, कौन जी रहा है। हमारा अटेंशन क्या होना चाहिए, योग युक्त होकर सकाश देने का, एकदम निश्चिंत होकर जो हो रहा कल्याण हो रहा। क्योंकि इस शरीर में हम देवी देवता नहीं बन सकते हैं, इस शरीर में हम पुरुषार्थ कर सकते हैं, लेकिन देवी देवता का स्वरूप तो अगले जन्म में रहेगा ना पूरा। तो इसीलिए बाबा कहता है अपने विश्व कल्याणकारी स्वरूप को इमर्ज करो और विश्व का कल्याण स्वतः होता चला जाएगा। उसमें स्व कल्याण सहज और स्वतः हो जाएगा। जब विश्व का कल्याण करेंगे तो हम बाबा को याद करेंगे, अब बाबा को याद करेंगे तो अपना भी तो कल्याण हो रहा। सबके लिए बोल रहे हैं ना कि जैसे कि कोई माँ बाप हमको, हम लोगों को नहलाता है तो पानी माथे से उजला तो पूरे शरीर से होते हुए जमीन में जाता है कि नहीं, जमीन में जाता। उसी तरह ज्ञान सूर्य शिव बाबा हमारे ऊपर है और उसकी पवित्र किरणें हमारे ऊपर बरस रही है और हमसे होते हुए पूरे विश्व को अपने आप जाएगा। ये एक पानी की तरह है, प्रकाश है पानी की तरह, वो प्रकाश डाल रहा है और पूरे विश्व में अपने आप फैल रहा है। तो इस तरह से बाबा बोलता है सकाश दो, सोचो कि जैसे पानी ऊपर से नहलाया जा रहा है तो स्व कल्याण की पहले हुआ, उसके बाद अपने आप विश्व का कल्याण हो रहा है। तो इसीलिए जब भी हम याद करते किसी को शुभ भावना देते तो पहले यहाँ उत्पन्न होता है शुभ भावना कि सब अच्छा हो रहा है, तो पहले हमारा अच्छा होगा, तब फिर उसके बाद सबका अच्छा होगा। इसीलिए साथ साथ दोनों सेवा हो जा रहा है, स्व का भी और विश्व का भी। तो इसलिए सदा विश्व को सकाश देते रहना चाहिए। विश्व कल्याण में स्व कल्याण स्वतः और सहज हो जाएगा, क्योंकि अगर मन फ्री है तो व्यर्थ की तरफ जाएगा। अगर मन फ्री है तो लगेगा वो क्या कर रहा, वो क्या कर रहा, वही सब मन बुद्धि में चलेगा, भारी होंगे। लेकिन जब सेवा में रहेंगे तो कुछ नहीं सोचना है। तो इसीलिए बाबा कहता है बच्चे सेवा में बिजी रहो, हर बात में अटेंशन दो कि तुम क्या सोच रहे हो, क्या बोल रहे हो। शनिवार सबके लिए शुभ भावना शुभ कामना रखने का दिवस है। मन बुद्धि कहीं भी उलझ रही है तो समझ लो जरूर कोई ना कोई मेरापन छुपा हुआ है। बाबा कहता है अगर आप उलझ रहे हैं कहीं तो मैं और मेरापन है, मेरा बेटा दुखी हो जाएंगे। बाबा का बच्चा बाबा जैसे रखे, मेरा कर्तव्य हमको बाबा नौकरानी के रूप में बाबा दिया है, चलो तुमको झाड़ू पोछा करना है, अब बस झाड़ू पोछा कर लिए, निश्चिंत हो गए। फिर आप गंदा कीजिए चाहे जो कीजिए, नौकरानी को कोई फर्क पड़ेगा क्या? तो उसी तरह है कि बाबा बोल दिया कि बच्चे तुमको ये ये सेवा करना, कर लिए, फिर निश्चिंत हो गए। थोड़ी सोचना है कि उसके बाद उसका रिजल्ट क्या होगा, कौन क्या करेगा, बाबा जाने। बाबा को समर्पण करना, बाबा आप बोले थे ना हम अच्छे से दिल से साफ किए हैं, बस।
तो अगर कहीं उलझ रहे हो तो ज़रूर तुम मेरे पन में फंसे हो। अगर मेरा पन में ही फंसना है तो तुम मुझमें फंसो ना। बाबा बोल रहा है कि मुझमें फंसो, मेरा बाबा बेटे के रूप में बाबा आ जाओ, पति के रूप में, पत्नी के रूप में आ जाओ। तो मेरा पन लाना है तो मेरे लिए लाओ, देहधारियों के लिए क्यों लाते हो जो दुख का कारण है? तो सब बाबा कहता है जहाँ मेरा आया वहाँ बुद्धि का फेरा हो जाएगा, फिर फिर दुख अशांति बीमारी आना शुरू हो जाएगा। इसलिए मेरापन नहीं, कोई भी चीज में मेरापन नहीं। मेरे की बजाय तेरा कर दो, मेरा नहीं है बाबा, ये बच्चे तो आपके हैं, आप केयर कीजिए। मेरा काम है कर देना, कर नहीं अच्छा लग रहा छोड़ देना। नौकरानी किसी के बंधन में नहीं है कि आप मेरे ही घर काम करो, वो काम करके कमाती हैं। तो हम भी जब सेवा कर रहे हैं तो बस सेवा कर रहे हैं, उससे ज़्यादा सोचना नहीं है। तो भगवान के बच्चे कभी भी उलझनों में नहीं आ सकते, कोई भी उलझन में नहीं फंसना है। भगवान के बच्चे न तो छोटी दिल वाले बनते हैं और न छोटी बातों में घबराते हैं। ये लक्षण होना चाहिए भगवान के बच्चों में, न छोटी दिल कि वो नहीं किया तो हम भी नहीं करेंगे, ये हो गया छोटा दिल। करे या ना करे हमको सबको करना, ये हो गया बड़ा दिल। उसके बाद कोई भी बात को छोटी बात में घबराना नहीं है, कोई भी बात आ जाए हमें घबराना नहीं है, क्या होगा कैसे होगा, सब ठीक होना है, सब कुछ अच्छा होना ही है। तो बार बार बाबा, आज बाबा क्या बताया कि बच्चे निश्चिंत होने का प्रेरणा दे रहा है हमें। बाबा को नहीं अच्छा लगता है कि बच्चे दुखी हो जाए, बच्चे रोएं। कोई भी माँ बाप को अच्छा लगेगा कि हम भरपूर हैं और हमारे माँ, हमारे बच्चे रो रहे हैं, हमारे बच्चे रोएं तो अच्छा लगेगा? तुमको क्या चाहिए जरूर बार बार पूछेंगे। तो उसी तरह यहाँ भी है, बाबा हमें रोता हुआ नहीं देखना चाहता है, लेकिन हम बच्चे रोते हैं तो बाबा मुरली के दौरान बातचीत करता है कि बच्चे क्या हुआ तुम्हारे साथ जो तुम इतना रो रहे हो, किसके पीछे तुम भाग रहे हो, तुम्हारा तो शरीर भी तुम्हारा अपना नहीं है और जो तुम शरीर को इतना सोच रहे हो, तो देहधारियों के पीछे इतना क्यों भाग रहे हो, वो तो कभी तुम्हारे थे ही नहीं, वो एक आत्मा अपना रोल अदा कर रहे हैं और आज तुम शरीर छोड़ दोगे सारा परिवार यहीं रह जाएगा। परिवार का कोई सदस्य शरीर छोड़ दिया सब कुछ यहीं रह जाएगा, वो चला जाएगा। आप रोते रहो लेकिन दोबारा नहीं मिलेंगे आप, कभी मिलेंगे? है कोई नियम क्या? नहीं। तो फिर किसके लिए रोना? ये सब कोई जान रहे हैं कि एक नाटक चल रहा है, ये सबके मन में है, लेकिन इतना अटैचमेंट इतना दिन से देहधारियों के प्रति हो गया ना, इतना अटैचमेंट हो गया कि बाबा बार बार समझा रहा बच्चे तुम आत्मा हो, लेकिन हम लोग नहीं निकल पा रहे क्योंकि फंस गए हैं, एकदम उलझ गया है। और इसी उलझन में, इसी उलझन का निशानी क्या दिखाते हैं?
शंकर जी का जटा जटा दिखाते हैं ना, तो जटा मतलब उलझा हुआ जिंदगी है, और उलझे हुए जिंदगी में ही गंगा को धारण करना है। उलझे हुए जिंदगी दुख अशांति के समय ही हमें ज्ञान को सुनना है और समेट लेना है अपनी जटा को। इसलिए बंधा हुआ दिखाते उसमें से गंगा निकलती है। जब खोल लेते हैं जटा तो गंगा निकलती है, खुला हुआ जटा में नहीं, जब बंधा हुआ रहता है ना तो गंगा निकलती है। तो यहाँ भी बुद्धि को हम समेट लें और समेट के उसके बाद ज्ञान गंगा को धारण कर लें। और जब ज्ञान गंगा को धारण करेंगे अच्छा सुख शांति मिलेगा, तो फिर बाबा कहता है कि वो ज्ञान गंगा से दूसरों को भी सुख शांति का अनुभूति कराओ, सबको पावन बनाओ। ओम शांति।